सितरामजी के बावड के पास बाहिती की बागीची रोड पर इस्थ आनंद धाम हवेली में पोश कृष्ण नवमी रविपार को विठल नाथ का प्राकटे महुचव धूंगदाम से मनाया गया। हवेली में इस उपलक्ष में विशेश मनोरत के आयोजन हुए आनंद धाम के अधिकारी मुकेश पाराशर ने बताया कि सुबह साड़ी साथ बजे मंगला दर्शन के साथ महुचव की शुरुवात की गई थी। साड़े-दस बजे पालना दर्शन हुए जिसमें हवेली के मुखिया विनोत ने लड़ू गोपाल को पालना में विराजमान करकी जुला जुलाया। विबिन खिलोनों से भगवान को रिजाया दोपाल साड़े-बारा बजे राजभूग के दर्शन के लिए बड़ी संक्या में भकतों की भीर उम्रे। सुमन भाहिती सीता मोदानी कृष्णा चितोड़ा सारे का बचाच मंचुर श्रीमाल कृष्णा पालक ने भजनों की प्रस्तुति दी। सुमन भाहिती सुमन भाहिती वेश्णों सेवा सुन्तान भाहिती वेलबाटा तवारा स्रीविट्रनाद जी शी गुषए जी के प्राकट चितों का हुस्सव मना रहे हैं। जिसे जले भी उस्तव के बारे में जाना जाता है। और सारे वेश्णों जन उसमें आमंत्री थें। वीलबड़ा की जितने भी वेश्णों जन आनंदाम हावेली में। जनरल भी उसमें आमंत्री थें। और मेंबर्स भी आमंत्री थें। और इसी गुसाई दिया जो प्राकटी उस्व है इसको बड़े धूमदाम से अनन्दाम हवेली में बनाया जाएगा इस उस्व का जो है एक शिनाजी और द्वार का दीश और बलालन का जो मंदिर यहां बना हुआ है उस मंदिर में एक बहुत भवी उस्व के उस्व से बनाया झाल सकता हुआ है झाल सकता है यह है झाल स praदिश तो बभी तोाम बनाया हुआ है जसी डहां और धूम एलत है स्वेशफी이가 बनाया में श्यक्निक बनाया हुआ हा जसे अन्स च़सके ऩर जूबस्तों बहीं है जे Мाईका का, का ।ो म क्जल नहा